है हलो बच्चो वेलकम टू राइज अकेडमी यूट्यूब चैनल और बच्चो आज हम लोग एक नय लेक्चर के साथ स्टार्ट करने वाले बच्चो आज का जो लेक्चर होगा आज हम कोई नय टॉपिक नहीं पहने वाले हैं प्लियर है आज क्या सॉल्व करेंगे बच्चो आज हम लोग अपने टेस्ट के प्रिवियस टेस्ट के को सॉल्व करेंगे बच्चो सबसे पहली बात बच्चो कि अगर आप लोग सारे को स्टन को एक नहीं किये हो मालों कि जैसे कोई है कि उसी टाइम जो पूसन एक तेम्ट किया है जैसे उस टाइम आप से जितने भी को स लिन्कि आपके पास नहीं हो तो भीडीओ के साथ दोनों ग्रूप में बच्चो फिर से पूरे को सब्सक्राइन को करो अपको नहीं आता है। बच्छो वीडियो देखना रोकर ठीक बच्छो तो चलिए मोगे स्टाइट करते हैंसाब से पहले बच्छो हमारा पहला कुस्टन सबसे पहले मारा पहला कुस्टन को सब्सक्री बच्छो यह अवरेज वेलो चीटी ऑफ फ़ पार्टिकल moving in a straight line with constant acceleration क्या दिया है बच्चों हमको acceleration क्या दिया है हमको बोला है कि acceleration हमारा क्या है बच्चों acceleration constant है ठीक है बच्चों आगर उसका initial speed कितना है U है U क्या दिया है बच्चों उसका initial speed दिया है तो हमसे क्या बोला है कि T time में उसका average velocity क्या होगा 4 option है पहला option किया है बच्चों U फ्लस कितना half 80 दूसरा option कितना है बच्चों U प्लस कितना 80 तीसरा option किया है बच्चों तीसरा option है U plus कितना U plus 80 by 2 और चौथा option क्या है बच्चों और चौथा option है U by 2 clear बच्चों यह हमारा option था कैसे निकालेंगे एदम symbol formula based question था हम क्या जानते बच्चों की जो average velocity होता है वो क्या होता है displacement by time तो हमको क्या निकाल देना है displacement displacement क्या होगा अगर पार्टिकल किसे जारा बच्चों constant acceleration से जा रहा है तो क्या लिकेंग बच्चों UT plus क्या होता है half 80 square divided by क्या tt common करके card 2 तो कितना बचेगा बच्चों U plus कितना half 80 यह हमारा क्या हो क्या है गा average velocity तो option क्या होगा first correct होगा clear है simple सा question था question number second क्या है बच्चों लिकलो इसको जल्दी से जिसको आता है अच्छी बात है नहीं आता हो देख लिए अगला question क्या था question number second बच्चो question number second में को दिया था कि two particles are released from the same height at a at an interval of one second मालो की बच्चों क्या है कि हमारे पास कोई टावर है टावर से हम दो पार्टिकल को डिलीज करते है मालो पहला पार्टिकल रिलीज हुआ पहला पार्टिकल के गिर के कहा आ जाएगा मालो यहां पे आ जाएगा उसके थोड़े दिल के बाद क्या हो गया यह दूसरा पार्टिकल को डिलीज के यह क्या है पहल becomes 10 meters apart यह पहला पार्टिकल कितना टाइम नीचे गिर जाएगा कि दोनों के बीच का distance कितना होगा दोनों के displacement का difference कितना हो दस मिटर यानि कि मालो बच्चो थोड़े बोला है कि कितना time चला तो मालो कितना time चला पहुला लुए इसके कितने ईसको Divildo करने या यानि कि यह कितना चला होगा टी-1 क्लियर है अब दोनों का क्या निकाल लो बच्छो displacement चलो हम पहले का displacement displacement लिखते हैं स मुझाबर कितना होता है यू टी प्लस हाफ एटी स्क्वाइर ड्रॉप कर रहा है तो यू कितना होगा बच्छो जीरो तो क्या लिखेंगे यू टी स्थों त्यसतなん ये कितना टाइम चली वर किया फोले स्वाइरित ये क्लिए ये हमारा ओ गया सेंड पर दीश्टमिन टेंट serait जाव बात है कि दोनों के भीच काल डिफ लंन के इसे प्रट लेइंट कितना है 10 कितना है बच्चो 1 by 2 half g t minus 1 का whole square is equal to कितना हो जाएगा 10 यहां से basically solve कर दो answer आ जाएगा क्या हो जाएगा half g common कर लो यह क्या हो गया t square minus t minus 1 का whole square कितना हो जाएगा a square plus b minus कितना 2ab is equal to कितना हो गया 10 10 से 10 cancel out हम इसको 10 एजूम करके चलेंगे तुल चला जाएगा और चो दी ए ढूप जाएगा यह पलाई कितना हो गया त्हक्रीड कितना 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 गया ंए कितना 1.5 पॉ क्यानिक टाइम कितना हो घ्रक टाएगा एकश्रा कितना यह वन ईूंट 5 चलेगा त इसका और भॉगा बच्चो फर्स्ट क्लिए रहे हैं इसके बाद थर्ड मिटा दे इसको क्लियर वा बात बेसिक कोशन था बच्चो अगला कोशन क्या दिया हुआ है जो हमारे पास अगला को सन ए वह अगला को सनुन है एब ओल इस ड्रॉप फ्राप फ्रॉम रूंत तावर हम्से क्या आपक टावर है एक डिल्डिंग है जिसके चथ से क्या करते हैं बच्छो एक बॉल कुरॉप करते हैं ड्रॉप करने का मतलब क्या हुआ कि उसका इनिशियल स्पीड कितना है जीरो ऑफ हाइट एच इस टावर का हाइट कितना है बच्चों एच अब क्या बोलता है ड़ टोटल डिस्टेंस कवरड़ बाई इट इन लास्ट सेकेंड जितना यह लास्ट सेकेंड में अपना टोटल डिस्टेंस कवर करेगा अब एजूम कर लो बच्चों कि इसको कितना टाइम लगा टी टाइम लगा टोटल डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लगा बच्चों टी टाइम तो क्या बोला है कि जो ल डॉप होने में कितना टाइम लगा जैसे कि 5 सेकेंड लगा छे सेकेंड लगा फॉर एक्जाम्पल एजूम कर लो कि एक बॉल ले लिए बॉल ले करके हम कहां चले गए किसी बीडिंग के ऊपर चले गए और वहां से क्या करते बच्चों बॉल को हम डॉप करना शुरू करते ह कुछ तो टाइम लगेगा उसको नीचे आने में लाइक दो सेकेंड चार सेकेंड आठ सेकेंड कुछ भी लगेगा एजूम कर लो उसको आठ सेकेंड लगा अगर आठ सेकेंड उसको बॉल को यहां से यहां आने में लगता है तो यह क्या बोल रहा है यह बोल रहा है कि जो सेकेंड में यानि कि एठ सेकेंड यहां पर सेकलं का मतलब किस्दव करता है वह इसके बराबर भाजत करता है उसके इसकों कुछ चाहिँ करेकल टोटल इस्टेन एक मोशन इस डिस्टेंस कोवरड बाइक इन फर्स ट्री सेकेंड अब करता तो हम माल लेते हैं कि जो बॉल को ड्रॉब कर किये है इनिसे लेस्पी ड्यू है टाइम कितना लगा बच्चो इसको टी टाइम लगा यहां से उपर से नीचे गेजने में क्लियर बात अब माल लो टी एथ सेकेंड में जितना डिस्टेंस लेवल करेगा वो क्या होगा फॉर्स कि कि लास्ट लेटा में कितना डिस्टेंस कवर करता है तो यहां से क्या हो जाएगा हम जानते हैं कि ऑ कि एस एर्द तो ट्य क्या होता है कि यू- प्लस- a by-2 इंटुकित ूटैू- बॉं ile यह होता है यू-बन इंटु कितना 2N-1 कितना टाइम एजुम किये है टी टाइम लगता है यहां से एस एन अथ कितना आ जाएगा बच्चो एस एन अथा जाएगा यू जीरो है डॉप किये हैं एक अमेलू कितना हो जाएगा जी बाइटू इंटु क्या लिखेंग बच्चो 2T-1 यह हो गया क्या हो जाएगा बच्चो एस बराबर कितना UT plus half 80 स्क्राइब ठीक है फॉर्स थ्री सेकें मालनों फिर क्या किया है s और यह बराबर है ठीक है यह 1 हो गया यह 2 हो गया तो क्या लिक्टेंग बच्चो फ्रम ओन डू क्या हो जाएगा 1 से क्या हो जाएगा G by two into कि नमच्चो 2t minus one is equal to कि इतना माझा जाएगा 9g by two clear है यह से g by two g by two cancele out यह क्या हो जाह बच्चो 2t is equal to kitna हो गया 10 तो टीज इकल डूटी कितना हो गया 5 सेकंड या निकी बॉल को जमीन पर आने में कितना टाइम लगा पाँच केंड बस उसके बाद क्या है हाइट निकाल तो अब हाइट निकालने 25 यह 10 अगर एजिम करें इसको 5 बोल देंगे तो 25 मिल्टिप्लाइड वे 5 कितना हो जाएगा 125 मेंटर जंदी की हाइड कितना होगे बच्चों 125 मेंटर क्लियर बात तो यह हमारा क्या हुआ थर्ड कोस्टन ठीक है इसका भी ओप्सन क्या है हुआ है अग अगा है अगला क्या है कि जो अगला कोशन दिया हुआ है कोशन नमरोफवल को समन पसल्वनговर क्या दिया हुआ है बच्चों को दिया है कि एक पार्टिकल का जो पाथ है जो और दी वाई बाई डीति जो होगा बच्चों। उसका घैलु किसके के इक्वल है उसका वैलू C के इक्वल है ठीक हमको दिया है कि if dx divided by dt बराबर कितना है d y divided by dt is equal to कितना बच्चों c और a b c जो है वो क्या है constant है तो हमको क्या पता करना बच्चों हमको इस पार्टीकल का acceleration पता करना ठीक है सीधा सीधा क्या था बच्चों यह जो question है वो सीधा इसीधा differentiation का question ठीक है यहां फे करेंपे 6 में यूज हुआ है and on the use है लेकिन question क्या बच्छों सीधा-सीधा differentiation का हम से क्या बोला position दे दिया है हम से क्या बोला कि पता किजिए हमसे बोल दिया है कि basically आप जो है इसका एक्सी लेशन पता कीजिए तो position से हम लोग एक्सी लेशन कैसे पता करते हैं बच्छों हम सब को पता है क्या करेंगे इसको differentiate करेंगे अगर इसको differentiate करेंगे तो क्या होगा बच्छों दीजेट दिवाइड बाइड कितना डीटी यहां से क्या हो जायागा बच्छों यहां से एक ओंस्टेंट था x q यह डाइरेक्ट डिफ्रेंशिशन नहीं होगा तो यहां पर क्या करेंगे दीएक से दिवाइड बाइड डी इंटो क्या लिख देिंगे बच्छों डीवाइग कितना डीटी अबडी एस cheaper प् Lindsay क्या हो जाएगा थ्री एक से स्क्वार इंटू ये क्या होगे अंस्टेंट प्लस इसका क्या हो जाएगा बी इंटुई इसके क्या हो जाएगा रॉइ mm की सिंक्व इसनी पारटीक्ब तब्लहट करें फिर इसको व्रस को हम लोग एक बार टिफ्रेंसियेट कर देते हैं फिर दो बार homesी जे चिंदल GSA वाइिध威एद बाइटी क्या करेंगे फिर जो constant बाहर निकाल दो 3ac constant बाहर निकल जाएगा क्या बचेगा dx square divided by कितना dt प्लस क्या हो जाएगा बच्छो 2bc इंटु क्या लिखेंगा बच्छो dy divided by कितना dt देखो फिर यहाँ पे square बच्छो तो क्या करेंगे आपे 3ac into dx square divided by dx इंटु क्या हो जाएगा dx into dt अब प्लस बच्छो यह क्या हो गया 2bc dy by dt क्या हो जाएगा बच्छो dy by dt का बैलू भी c बोला था यहाँ से क्या हो जाएगा इसका डिफेरेंसेशन देख लो 3ac into इंटु कितना हो गया 2x into c plus कितना हो गया 2bc square यानि यह क्या हो गया बच्छो 3ac sorry 6 6ac square into x plus कितना 2bc square y यानि कि यह क्या है x में और यह क्या है y में तो यह हमारा क्या हो जाएगा एक्सिर लेशन तो हमारे यह एंसर हुआ option देख लो बच्छो आई थिंक आप लोगों का first option ठीक है तो option क्या हो जाएगा बच्छों लोगों का first the first correct था क्लियर बात लिको जल्दी से easy question था को से नमर क्या बच्छों question number five question number five बताने के ज़रूरत नहीं है बच्छों I think मिटा देशको question number five में हमको क्या दिया हुआ है question number five है उसमें बच्छों को दिया हुआ है कि हमारे पास क्या दिया हुआ था कौन सा एरिया लेंगे 10 है इधर कितना 11 इसका एरिया ले लेना तो एरिया क्या हो जागा बच्छों वन बाई टू बेस कितना 10 सुरी 11 और हाइड कितना 10 यह कितना हो जाग बच्छों 5 यानि कितना हो गया 55 देखो लोगो दिया हुआ अच्छा में कि एक पार्टीकल को ड्रॉप करते है वर्टीकली फ्रम हाइट डी एक पार्टीकल को कहा से द्रॉप करते बच्छों इस हाइट से डॉप किया जाता है डॉप करने का मतलब क्या हुआ पहली चीज कि इसका स्पीड जीरो होगा और ड्रॉप करना है तो इसका एक्सी लेशन क्या होगा बच्छों कॉंस्टेंट होगा बस ये दो चीज समझ के रखना अगर ड्रॉप किया हुआ है तो मतलब एक्सी लेशन कॉंसे एक्सेंट एक्सेंट डूट ग्रेविटी जी माइनस जी बोल दो 9. आइन पॉर्ष्टेathe साथंज। थिरू टिकैत और क्या होताा बच् antis यह आकर के जमीन पर टकराता है कि अपया है रूपर तक चक कोन सा जादा तो पहली बार बच्चो कि किसी एक को positive direction देखो देखो पहली बार अगर मालों उपर से जब नीचे आ रहा है तो displacement क्या है negative आज दूसरी बार नीचे से जब उपर जाएंगे तो displacement क्या है positive यानि कि जो हमारा graph होगा सीधा सीधा है अगर आप देख सकते हो यह जो option भी था हम जो constant होगा तब यह दोनों हो सकता है एक से अभी चोड़ो अभी यह दोनों सकता है दोनों पॉजिटिव और निगेटिव है अब ध्यान से देखना बच्चो अगर हम equation established करें acceleration velocity और किसमें displacement में तो हम क्या जानते है भी स्कॉइर प्लस टू ए क्या होता है एस यहीं होता अभी तो भी स्कॉइर यू कितना है जीरो टू एक्सिलेशन कितना माइनस टू जी इंटू डी यानिके दोनों के बीच का ग्राफ कैसे आला चाहिए पाराबोलिक देखो भी स्कॉइर इस डाइरेक्टी प्रोपोर्शनल टू क्या हैडी हाइट के साथ यहनिके पैराबोली ग्राफ आएगा एस्ट्रेट लाइन नहीं आ सकता है तो ऑप्सन क्या हो जाएगा ए ठीक है बच्चो ग्राफ वाला जो कोशन होता है वह आप ऑप्सन से ही चेक करोगे बीना ऑप्सन का नहीं बनेगा चलिए देखते हैं बच्चों हम लोग कोशन नमर 7 क्या है तो जल्दी जल्दी बता रहे हैं इसलिए जल्दी जल्दी बता रहे हैं क्यों क्योंकि हम लोग बिसिकली सब कोशन को कर चुके हैं पॉले क्लियर है चलो देखते हैं हमसे क्या बो लाइब चो हमसे बोला है कि इसके कोर्रस्पोंडिंग एक्सिलेशन वर्ट से डिस्प्रेस्मेंट का ग्राफ कौन सा होगा चार अपसंदिया हुआ है इसको सॉल्व करो बच्छो इसी लिए ग्राफ बताया गया था अच्छा वह ग्राफ लिख सकते हैं बच्छो किसका ग्रा अब लस्प्रेश्प कर दिया गया है बात क्लिए है वाई के लिग सकते बच्छो माइनस में एक्स क्या बच्छो एस अट कितना से उपर देखो यहां पर जीरो पर कितना है भी नौट तो प्लस क्या हो जाएगा भी नौट यह हमारा क्या आगा बेलोस्टी इसको डिफ्रे इसको क्या लिखेंगे डीवी बाइडी टी इस इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस एम डीएस बाइडी टी आज यह भी क्या भी नोट क्या इनिश्यल वेलोसिटी तो इसका डिफरेंसेशन कितना जीरो यहां से देखो यह क्या हो गया एक्वल टू क्या हो गया माइनस एम डीएस बाइडिटी क्या बेलोसिटी है वी सिंपल सा बात है करहा है और वी का वेलोसिटी यहां पर रखे हैं तो क्या हो जाएगा माइनस एम Dziękuję माइनस M S प्लस कितना बच्छो V naught multiply करो बच्छो क्या हो जाएगा A is equal to M square S minus कितना M V naught M V naught का अगर हम लोग basically unit निकालेंगे तो यह भी acceleration होगा इसको A naught बोल सकते है तो graph कैसे आया Y is equal to M square constant यानि कि क्या हो गया बच्छो अगर इसका हम लोग graph देखे इसको अच्छे से लिखे A is equal to M to constant था तो उसका S square करेंगे तो भी क्या होगा constant होगा तो क्या बोल सकते बच्छो इसको C बोल दो is equal to X minus कितना हो गया A naught यानि किसका ग्राफ होगा बच्छो a straight line किसका ग्राफ हुआ a straight line का ग्राफ हुआ और बच्छो क्या होगा नीचे shift करेंगा यानि कि इसका option क्या होगा A जादा correct होगा इसका first option correct होगा 7 का क्या होगा first option clear है जल्दी से लिखो 8 पे पहुंचते है लिखो जल्दी से बच्छो 8 बताने का जरूरत नहीं है हमको दिया क्या डिस्प्लस्मेंट दिया हुआ है और वहां से क्या निकाल देना बच्छो वहां से हम लोगों को speed निकाल देना है differentiate करो टीज इकल टूपी अरे देखो ने यार question number 8 क्या हो गया X is equal to कितना बच्छो 2T Q plus कितना हो जाएगा 2T plus क्या हो गया 4 ठीक है और कहाँ पूचा बच्छो AT T is equal to कितना 2 सेकंड velocity पूचा है differentiate कर दो DX by DT डाइट लिक दे बच्छो इसका कितना हो जाएगा 60Square इसका कितना हो जाएगा 2 और डाइट T Q का दिफरेंसे जन 3T कितना हो जाएगा 2 बच जाएगा यहाँ पे 3T स्कार्ट कितना हो गया 60Square कहाँ पूच्छो AT T is equal to कितना 2 सेकंड तो रग दो 6 x 4 प्लस कितना 2 या निकितना हो गया 26 meter per second यह आठ नमबर कुस्ट कुसर नमर जो 9 है बच्चो इस ये कुस्ट हमलों क्लास में किए हैं क्या है हमारे पास को सब्सक्राइब ननाइन क्या था कि यृ ज्यादा小時 मीने है के चीज को से सेंट करें है का इस वा तिस में करने में एक बोक स्पेस्ट को से अंक्न क्लियर है चलो यहां से क्या हो जाएगा हम को दिया है कि एक पार्टिकल का जो पो जी साने कैसे शिप्टोड़ा एक्स ब्राबर टीए स्क्वार माइनस कितना बच्छो एट टी अप्लास कितना टू ठीक है तो पांच सेकेंड में पार्टिकल कितना डिस्टेंस लेवल करेगा लिए कितना डिस्प्लेस्मेंट देको बच्छो यह पाल्टी खाने वाला कुस्चन आगया पहले क्या करो इसका वेलोसीटी निकालो निकालो तो वेलोसीटी क्या हो जाएगा डी एक्स बाइडीती कितना वहागा बच्छो 2T माइनस एट कि मैले सीबिको थूरा जीरो कर द यह कर दिक है ऐगी बराबर जीरो पे यतना दो मीटर यारी कि हमारा ओरीजिन हो गया तो टी बराबर जीरो पे सलरी माई थू सुरी सलरी कि माईने स्ठी यह सुपित सम्झा श्चाइब हिसको थे यह यह दिस रहा जिस को तो कह राज बना थी के टीज़ टो फॉर सेट पीनिकलो कहां पे है अगर क्या लिखेंगे एठ उकल टुफर सेकेंड एठ टीज़ इकल टू टू फुर सेकेंड कहां पे होगा देखुए स्का पोजिशन क्या लगे एक सीचुल डिकींट इटना हो जाए कि आपच्छो सोला माइनस कितना बतीस अ-2 क यानिकी इसका कोडिनेट कहा पर आजाए बच्छों यहां पर आजाएगा माइनस 18,0 इसके पाद इसका वैलोची टीडी रो जाया कि ओक इधर जा रहा था यहां पर गया यहां पर इसका वैलोचीटी ओगया जीरो और फिर कीदा आएगा वापस चेंज होगा ठीक है टीजी क यहां बच्छों माइनस 17 पर यानिकी एक पांच पर कहां है यहां पर है माइनस 17,0 सॉरी अब देख हम से क्या पूचा है दिस्टेंस ट्रेबल इन पार्टिकल इन कितना सेकेंड फाइफ सेकेंड यानि पार्टिकल दो पर था देख तुमाना पोजिशन के अथा दो कहां प पर स्मूर के कहां पर आया 717 पर तो कितना डिस्टेंस ट्रेबल किये इस्टेंस कितना साव ट्रेवल कि बच्छों है 17 मिटर यह 16 और एक इतना हुआ 17 डिस्टेंस कितना हुआ 17 लियर है तो पहला एंसर क्या हो गया 17 यानिकी पहला कसी 9 का सी हो जाएगा और पुछे पोइड के बीच के डिस्टेंस कितना है बच्छों 15 तो डिस vớiमेंट कितना हो जायेगा पंदर टो इलेवन क्या हो जायग required मैं प्ड़ी के अ fan क्या हो जाय जाएगा बच्छों एयवरेज वेलो सीटीप आय तो डिस्प्लेस्मेंट बाइग क्या है 15 और टाइम तरी पी taraf आपनों को देदि अग्र अना को समट शो 13 थर्टीना को से बहुद अच्छा है मी ते कर मिटादी इसको कर देद आई जाए यह को चलिये मिटा देदेते है Rick को सनमर्ट इसकें को हमकि और बूल ईकाय को एक एटैरेंजमेंट देद आए से यहाँ पर क्या है यहां पर एक ब्लॉक है है ऐसे पुली की थुरूओ और यहाँ पर क्या है यूए सपीट से एह वर कितना अएफ कीचा जाता है इसका मास कितना साथ बच्चों कितना मारते हैं बच्चों 2 u cost theta और पहला ही option दिया इसमें 2 u cost theta लेकिन बच्चों ये question ऐसे नहीं बनेगा ये अच्छा question ये भी जेए का आया वो question है hcv के basically objective का भी question clear है कैसे बनाएंगे बच्चों इस question को देखो ध्यान से हमको इसका क्या चाहिए बच्चों ऊपर का वेलो सीटी यानि की क्या चाहिए rate of change of velocity इस direction में हम क्या करते बच्चों इसको मालों ये वाला length कितना है इसको हम X माल लेते हैं इसको क्या माल लेते है ये वाला length Y तो ये बच्चों एक triangle दिख रहा है क्या आप लोगों को y-square, हो जाएगा बात, कि रियल है l-square प्रवा गितना x-square plus, कितना हो जाएगा बच्चों y-square, अब देखना ध्यान से यहां पे, हम को क्या दिया है u जो है क्या है is racy के change होने का rate कितने rate से रस्टी आ रहा है यानि कि u का value कितना है d l by kitna dt, तो differentiate करो तो इसको को T के respect में तो क्या लिख सकते हैं DL square by Beauty is equal to dx square by d t plus kicks not d square by d t यहाँ से क्या हो जाएगा यहाँ से हो जाएगा DL square by d l into dl by d t chain rule is equal to x क्या भाइटो यह वाला length और यह length में इसा क्या रहेगा constant रहेगा तो क्या इसको क्या लिख सकते हैं बच्चों dy square by कितना dy into क्या लिख सकते हैं dy by कितना डिटी यह dl by dt क्या है बच्चों velocity speed u इसका length कितना हो जाएगा इसका differentiation 2L into कितना हो जाएगा u is equal to इसका कितना हो गया 2y into dy by dt इसी को तो निकालना है कि किस rate से यह वाला रसी उपर उठेगा यहीं तुनिकालना है तो इसको भी मलोँ इसी का value निकालना है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों यह 2 से 2 क्या हो गया cancel out यानि कि यहाँ पर लिखेंगे d y by कितना बच्चों d hm t is equal to क्या लिख सकते हैं बच्चों is equal to लिख सकते हैं यू U into L by कितना Y इसको ऐसे भी लिख सकते है बच्छो DY by कितना DT is equal to U divided by Y divided by L देख सकते हैं अब देखो बच्छो ये वाला ठीटा था ये भी ठीटा तो इस ट्रेंगल में कॉस्ट ठीटा का बैलू कितना हो जाएगा base by hypotenuse base कितना है Y, hypotenuse कितना है तो य भाई यल के आओ गया कोस्ट ठीटा यानिके अंसर के आओ गया U by cost इसको बात क्लिए हुआ तो इसका एंसर कितना होगा U by cost क्लिए है तो यह हमरा क्या हुआ 13 नमबर आगे कहा बढ़ते बच्छो 14 पे बिटा इसको 14 नमबर भी बच्छो conceptual question है ज्यादा कुछ नहीं है 14 नमबर भी सिधा सिधा बच्छो differentiation का question है हमसे क्या बोला है बच्छो हमसे ये बोला हुआ है कि अगर किसी particle का जो displacement है या position है कैसे दिया हुआ है बच्छो दिया हुआ है U into T minus 2 प्लस कितना बच्छो A into T minus 2 का whole square तब इसका initial speed और क्या बताना बच्छो XC lesson बताना है कब बताना कितना होगा basically तो position दिया है speed निकालना है तो क्या करेंगे इसको differentiate कर देंगे सीधा सीधा तो differentiate कर दो इसका differentiation क्या हैगा या फिर इसको solve कर लो थोड़ा सा इसको solve कर लो आपके लिए easy होगा यहाँ पर भी differentiate कर सकते हैं लेकिन आपको दिकत ना होगा हो इसके लिए क्या कर इसको differentiate कर दो क्या लिख सकते है X is equal to U T minus 2U प्लस क्या हो जाएगा A T square plus 4 minus 2T इसको भी multiply कर दो U T minus 2U plus A T square minus sorry plus 4A minus 2A T differentiate कर दो बच्चो velocity आ गया D X by D T यह velocity हो गया क्या हो जाएगा U constant बाहर D T by D T minus D 2U by कितना बच्चो D T plus A constant बाहर D T square by कितना D T प्लस क्या हो जाएगा 4A by D T minus 2A by D T by कितना D T D T D T काट गया यह क्या बच्चा U D U D इसका डिफरेंसिशन कितना जीरो इसका कितना बच्चो 2T T square का डिफरेंसिशन 2T क्या लिकिंगा बच्चो 280 इसका डिफरेंसिशन क्या हो जीरो यह कट गया इसका कितना हो गया 2A clear बात यानि कि यहां से velocity कितना हो गया U minus 2A plus 280 लिख सकते हैं तो आगर इसका initial speed कितना होगा बच्चो इसका initial speed होगा U minus 2A कि कहते गलत है हम से क्या पूच्चा बच्चो acceleration differentiate कर दो dv by dt यह total constant है do 2 U minus 2A into कितना dt plus 2A dt by कितना dt कट गया यह 0 हो जाएगा यानि कि acceleration कितना होगा 2A यानि कि particle का acceleration कितना होगा बच्चो 2A तो आप्सन नमर क्या था इसका C 14 का clear बात आगे बढ़े 15 if speed of a particle is 0 then it may not have 0 velocity अरे ओब्यसी बात है speed 0 है तो velocity 0 होगा 0 acceleration non zero velocity बच्चो speed 0 है तो velocity 0 होगा यह mandatory है तो A और C क्या होगा गौलत होगा 0 acceleration obviously बात है बच्चो ऐसे किछ पार्टिकल को ऊपर फेकते है तो एक top of the point आता है कि नहीं जहां पर इसका speed कितना होता है 0 लेकिन acceleration कितना होता है बच्चो नीचे की तरफ कितना 10 meter per second square तो option क्या B question number 16 बच्चो इस टाइब का question क्लास में किये थे क्या बोला हमको V is the function of time sorry displacement is the function of velocity दिया है कि V is equal to कितना है x square तो हम से क्या पूछा है बच्चो कि x relation is the function of क्या velocity तो क्या करेंगे differentiate कर देंगे dvy कितना dt is equal to कितना हो गया dx square divided by कितना dt इसको क्या लिखेंगे dx square by dx इंट कितना हो जाएगा dx by dt इसका difference इसन कितना हो गया 2x dx by dt क्या हो गया velocity velocity कितना है x square तो a is equal to 2x into x square a is equal to कितना मचोट 2x q यह हमारा क्या हो गया एक्सेट लेस clear है तो 16 भी बन गया 17 देख लेते है मिटा दे मिटा दे मिटा दे मिटा दे बच्चों चलिए हम लोग 17 देखते हैं question 17 में क्या आया बच्चों कि अगर एक body को vertically उपर project कर रहे हैं कितने speed से बच्चों 100 meter per second के speed से ठीक है दो सेकेंड के बाद कितने से लिए बाद बच्चों दो सेकेंड के बाद क्या हो जाता है XC lesson due to gravity disappear यानी कि XC lesson कितना हो जाता बच्चों जीरू आफटर टू सेकेंड इसके बाद तो क्या बोला बच्चों तो पांट सेकन के बाद पार्टी कल का वैल शीटी क्या होगा अर्ब stellॉब टौर च्लियोर मिनाहई सिय्लक्रवच स्टेंच के लाइगा इसका वैलिसीती से धे हो जाए गा एक सेटना जोड़ा है दस मीटर पोर सेटन तो दो सकंद में कितना 20 अरे निकाल भी लोगो दो सेकेर निचाल वैद बेलोशी ती भी बराव कितना U सबसे बड़ी बात है कि मोभींग बॉडी का किसी भी बॉडी का किसी मूविंग बॉडी का किसी ताइm पर लेकिन एस्पीड कभी जीरो नहीं हो सकता है ठीक है तो अपसर क्या हो गया हमेशा क्या हो और अर लिखता ओल्वेश पॉटिवोजिव बिल खत्र estás चलो अगला के है 19 को क्लास में कराया हुआ को सब फिर फर्दर 19 नमर कुस्ट निक राया हुआ है क्या बच्छो एक पार्टिकल है जो किदर मुव कर दान नॉर्थ के डायरेक्शन में डायरेक्शन सिस्टम बनाले बच्छों उपर नौर्थ नीचे साउट इधर के बच्छो इसट आई यहां दर के बच्छ वैस्ट पार्टिकल डाद आ नौर्थ के डायरेक्शन में कितने श्रीट से 5 meter पर्षेंट के स्बीजौ इधर चलना सुरू किया अचरान कि अचिर मूर जारा बच्छो त्वार्ट इस्ट पांच मिलेट दस सेंद के बात कि दमुर जा राई पांच मिलेट पर सेकंड से इस्ट की तरफ टाइम कितना लग रहा है ऐसा करने में 10 तो अवरेज वेलोसिटी आवरेज एक्षिलेशन क्या होता है ऐनक माइनस करने का मतलब क्या हुआ कि समय डैड सकते इसमें एक तो समय आगा बटे इस यह बीकितना है फाइफ है ते कितना हो जाएगा 5 रुट टू क्लास में करमा है कुछ वन तीक अटाइम कितना है 10 तो क्या हो जाएगा दिएड जाटे ये कि ना ग्रचो 5 रूट टू डिवाइड बाइट जाएगा 1 बाइड टू डाइंटर क्या होगे बच्छो इस्ट आफ स कि नन अफ देज कि ट्वैंटी नमर को संड डूरिंग एन एक्सी लेशन मोसन अफ पार्टिकल एवरेज वेलोसीटी आपटिकल इस अलवेज लेस दन फाइनल बेलशिटी एगला थे यारी तो पहला आप्सन सीधा-सीधा गलत है मालना हम जीरो से चलना सुरू किये एक्सी ल यह मैक्सीमम है तो पाउ अपसन गणा थे एंगयू भान आज कि अब गलत हमैसा इसिग फाइनल से चोटा होगा अचा सुरू सुरू यह हमेश्वा यह मैसा अधर था वाला बता दिये हमेशा बाढ़ा होगा में क्या कर दो आप बाढ़ा में क्या हो कर दो मांनों कि 10 मिटर जोड़ादे इसको एक्सेलेशन पीछे लागा दुछाओ फीच निकालेंगे तो तो ग्रत हो गया में इस इकुबल ट। हाफ और फाइनल बेलस्यति विभी गलत है अगर युनिफर्म होगा युनिफर्म रेट से बढ़ेगा तब तो एकुल होगा लेकिन ड्न उनिफार्म से हो गा तो नहीं होगा बिसी कर लिया बच्चो यह वान डाइमेंशन का कोस्टन डाल डीयह की अलग बाद है क्या बच्च आवरेज बैलो इस इस से क्वन अब आ बी coaching करेम में जहां से चाल्ला स्वी करेगा ऑगर गूम करें discussant भी है तो इसका फाइनल displacement कितना हो जाएगा इनिशियल पॉइंट वही फाइनल पॉइंट वाइनल पॉइंट कितना हो जाएगा जीरो तो एवरेज़ वेलोसिटी कितना होगा जीरो यानि कोई पार्टिकल अगर सब्सक्राइगा एक्सिलेटें मुशन कर रहा है तो एक बच्चों थोड़ा ज्यादा फास्ट है इसलिए क्योंकि ज्यादा कुश्चन है कि मिटा दे है चलिए कुशन 21 क्या बोला बच्चों तू अब्जेक्ट आर मुविंग इन एस्टेट लाइन लिविंग पॉइंट एवित एक्सिलेशन ये विक बच्चों क्लास का कराया कि इसमें हमलों डिशीट नहीं बनाए है कुछ और दे दिय है विaisia लीटरALS में कि दें इसका दिया है । хват बताना बच्चो और क्या होता है दोनों the distance covered by the object with respect to a when one overtake the other ये क्या है बच्चो ये वाला overtake करेगा इसको शुरॉआत में कौन देज चलेगा ये तेज चलेगा क्यों बच्चो क्यों कि इसका speed क्या है ज्यादा exclamation काम है तो जल्दी से start करेगा इसका का吧 स्फीड मेजल छाएगा तो धीतर से स्टाल करेगा लेकिन इसका स्पीड बढळते जाएगा मानलों कहीं जा के ये पहले वाला क्या किया दूसरा रखर्राइट क्या कि और इसे तो जब यहसा होगा इसका displacement मालनो कितना है दोनो का सूरे सम्ध डिस पहला करेगा तामसे कहा पुछा है बत्चो तो टाइम कितना होगा ना दिस्टेंस मूड कितना डिस्टेंस भूव करेगा किक है तो मालनो डिस्टेंस निकालते हैं जब ओवडेक करेगा मतलब तू यू अन्युक्ति यह जो टो एक बाएफ रस्पेक्टिवल को तो इसका इस था दिस्ट्री अंगा एक इस भॉबर कितना है यू टी प्लस क्या हो जाए बच्छो हाफ एक इतना है टू ए इंटू टीए स्केर यह यहां से क्या कर दें बच्छो एक टू इस तू केंसिल ट this is Broward कितना हो गया YOUT T्प्लस कितना हो गया AT2 कुक्सरन नम्βर वन दूसरे का दूसरे का क्या हो जाएगा दूसरे को नगाएंगे तो एक तो s प्राबर कितना एयस ब्राबर basically हो जाएगा लोगा कितना है 2 u t plus क्या होगे बच्छो half a into t square यह क्या हो गया बच्छो यह से केंड का दोनों का डिस्ट्रस्मेंट से मोगा ओवल्टी करेगा तो दोनों का इक्वाल कर दो यहां से क्या हो जाए बच्छो ut plus a t square is equal to कितना हो गया 2 ut plus half a t square काम को इसको इधर बेजो उसको अधर बेजो यह क्या हो जाएगा ut minus 2 ut half a t square minus a t square कितना बच्छेगा बच्छो minus ut आया क्या होगा minus half a t square एक t से t cancel है निकि t बढ़ाबर 0 a cancer minus minus cancel हो गया और दूसरा इस इकल दूकितना हो जाए बच्छो टू यू डिवाइड़ बाइक या यानि कि इतने टाइम के बाद ओवर्टेक कर जाएगा अब किसी एक एक इक को सर्मटी का वैलू रख दो इस प्लेस्ट आ जाएगा निकाल यहां पर देते हैं तो एस ब्रावर कितना हो गया सब्सक्राइब जाएगा टू यू एस वियर्ट बाइए फ्लस एंटना हो जाएगा एंट्फोर ऊस्वाइड बाइग इस फियू स्फ्टेक्रम इस्वेर चलेम टी तो धूह जाएगा जलै तो ऍस Mais 250 गांची औरनी मिट्सर्म नृक्थ ओरन से यहां क्ट्छों से बिट्स यू एस्क्वाइर डिवाइड बैकितना एक लेर बात चले हम्रों 22 पे बहुत टाइए हो रहा है 22 पे चले मिटा दे मिटा दे बच्चों को सब्सक्राइब 22 एक स्टोन इस फ्रीली फॉलिंग अंडर गेविटी एक स्टोन है जो क्या हो रहा है बच्चों यहां से प्रीफॉल कर रहा एक लिवीटी से पहले टू सेकेंड में यह कितना डिस्टेंच चलता है बच्चों यह माल लो टीज इकल टू कितना 2 सेकेंड देख्या स्टार्टिंग से तो यह डिस्टेंच कितना है एक इसको बोल दिया है अगले दो सेकेंड में अब और नीचे है अग्ले 2 सेकेंड में क्या होता है बच्छों ये डिस्टेंस को किता मान लिए है चीट लिए तो बोला है कि इसका दीशियो क्या होगा तीनों का तो पहले है चावन कीतना हो जाए बच्छों अगले ये दो सेकेंड के लिए तो अगले ये दो सेकेंड के लिए अगले दो सेकेंड के लिए मत निकालो दिककत होगा औगले पूरे चार सेकेंड के लिए निकालो फीर इसको ऊपर वालो को माइनस कर देंगे तो यहां से लिखो यांनि कि अब लिखे टीन कितना रोगया यहाँ सेुना डिस्टरीट यहाँ करना अबच्छो कहते मैं जाएगा, तो कितना बचक गया नहीं सब्सक्तिक हो अग्हारीम है। आप संप्सक्षा इसलो गई Стू कहाए बच्छो 4 कुछ यहाँ से sécur अबच्छ, यहाल 6G अब देखिए बच्चों को क्या निकाला यह थार्ड वाला फिर क्या करो है स्टार्टिंग से 6 से के लेकर निकाल दो एस्टी के लागता हों अटैकर योटी स्टेन्स को स्ट हवक्त एस्टेन्स कितना है अधि अब देख लो तो हेच्वान इसका मतलब ऑप्शन क्या रहाएगा इसका सेकंड सॉरी इसका भी हम गलत दिये थे नौन अफ दीज देखो एच्वी बेसिकली आई टी में कोच्छा हुआ था उसमें फाइव सेकंड ले लिया था तो हमको लगा कि अगर दो सेकंड कर देंगे तो अफ्शन न टीजा लाएगा यहां से से संस्कार पुछा भी था चलो सहीं है ओप्शन क्या होगा है सेकंड रिक निकाड़्ट नहीं कर दोका चलो संस्कार तुमारा फिर पांच नम्मर बर गया चार में अब बढ़ गया कुस हम 23 मिटा दिसको चू मिटा दे मिटा दे कूशन नमर क्या हो बचुछ 23, if the acceleration of particle is 0, then its velocity is 0, speed is 0, velocity is constant, अब्यासी बात है, velocity is constant, अब्यासी बात है, अब्यासी बात हो सकता है, distance is less than displacement, यह कभी नहीं हो सकता है, यह तो 9th class का question पूछ दिये थे, distance is greater than displacement, सही बात है हो सकता है, बोथ A and C, तो option क्या आओगा बच्छो इसका D, बोथ A and C, अगला question थोड़ा ठीक question है, question number 25, तो बच्छो question number 25 में हमको क्या दिया हुआ है, इसको थोड़ा सा आराम से कर ला होगा, a particle is projected from vertically upward from, चलो यहां से मनों project करते हैं, चाहिए अभी इसको छोड़ दो, ऐसे ही दिखो, a particle is projected vertically upward from point A, ठीक है, it take time T1 to reach a point B, इसको क्या लगता है, ऐसे उपर जा रहा है, यहां पर मालो point B है, यहां तक जाने में कितना time लगा T1, यहां पहुंच गया, फिर क्या बोल रहा है, but still continues, continue, move up, and it take forward time T2, अब उपर जा रहा है, उपर से घूम के, नीचे आने में इसको कितना time लग रहा है, यहां से नीचे आने में कितना time लग रहा है T2, ठीक है, तो हमसे क्या बोला बच्चो, कि point B का height बता यह, जमीन से कितना होगा, यह height बताना है, तो यहां पे concept है, हम जानते हैं कि नहीं बच्चो, कि यहां पे throughout the motion acceleration constant लगा, तो जितना time यह उपर जाएगा, उतना ही time क्या लगा इसको, नीचे आने में लगेगा, यानि बच्चो कि इसका total time कितना हुआ T1 प्लस T2, तो उपर जाने में कितना time लगेगा, T1 प्लस T2, यानि क्या हो जाएग हम जानते हैं कि top most point पे velocity कितना होता है, 0, वहाँ से u निकल जाएगा, कि कितने speed से फेके थे, b is equal to कितना हो जाएगा, बच्चो, u प्लस क्या, 80, final velocity 0, initial velocity निकालना है, acceleration पता है, g होता है, और time कितना है, बच्चो, T1 प्लस T2 by 2, यह हमारा क्या निकल गया, u is equal to g, T1 प्लस T2 by 2, यह हम क्या निकल लिए, u निकल लिए, initial speed, इसके बाद क्या बच्चो, हमसे height पूछाता है, यहां का, initial speed पता चल गया, time पता है, तो यहां का height निक पता चल जाएगा, निकाल दो, s ब्रावर कितना, ut plus half a t square, s का value कितना है, h, u कितना है, g into t1 plus t2 by 2, into time कितना, बच्चो, t1, plus half, acceleration किता है, बच्चो, minus g, into क्या हो जाएगा, t1 का whole square, तो यहां से क्या देख सकते है, बच्चो, कि जो हमारा height आया, multiply कर दो, क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा, g t1 का square by 2, plus g t1, t2 by 2, into क्या हो जाएगा, बच्चो, minus g t1 का square by 2, यह दो नो कट गया, यहांने कि height कितना हो जाएगा, half g, t1, t2, option क्या हो जाएगा, d, यहांने कि answer क्या है, 4th, correct, ठीके बच्चो, आज हमको question करना था, हम लोग question कर लिए, हम लोग next lecture में मिलेंगे, बच्चो, उसमें भी हम question ही करेंगे, लेकिन किसका, अच्छा-च्छा question, projectile motion का, और उसके next lecture हो बच्चो, projectile from top of the tower, तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहे, all the very best.